उत्तर प्रदेश में भारी बारिश के बाद से लगातार पूरे प्रदेश में डेंगू से ग्रसित मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा होता जा रहा है। हालात ये हैं कि सरकारी अस्पतालों में डेंगू से पीड़ित मरीजों को बेड मिलना भी बहुत मुश्किल हो गया है। ऐसे हालातों को देखते हुए उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से दीपावली और छठ पूजा पर सभी डॉक्टरों की छुट्टी रद्द कर दी गई है। अस्पतालों में दिखाई देते डेंगू से ग्रसित मरीजों को देखते हुए सरकारी सुविधाएं भी नाकाफी साबित हो रही हैं। ऐसे हालात में जहां धनी वर्ग के लोग तो प्राइवेट हॉस्पिटल के सहारे डेंगू का इलाज करा सकते हैं, लेकिन गरीब व निम्न वर्ग के लोगों के लिए स्वास्थ्य संबंधी ये बड़ी समस्या है। इन सभी समस्याओं को ध्यान में रखते हुए dainik bhaskar की टीम ने लखनऊ में स्थित प्रतिष्ठित मेदांता हॉस्पिटल की कंसल्टेंट इन्टर्नल मेडिसिन डॉक्टर रुचिता शर्मा डेंगू से संबंधित सुझाव, उपचार व रखरखाव को देखते हुए खास बातचीत की। हमारे संवाददाता सत्येंद्र शर्मा से।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar. उत्तर प्रदेश में भारी बारिश के बाद से लगातार डेंगू के मरीज बढ़े हैं। ऐसे तमाम कारण हो सकते हैं जिनसे कि मरीजों की संख्या बढ़ी है। हालात पूरे प्रदेश में इस तरीके के हैं कि सरकारी सुविधाएं अब काफ़ी नहीं हो पा रही हैं। ऐसी तमाम सावधानियां कैसे बरती जाएं, डेंगू के मरीज कम आएँ, कैसे रख रखाव रखें, इसके लिए हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं जो मेदांता हॉस्पिटल से हैं। हम बात करेंगे किस तरीके से रख रखाव रखा जाए और प्राइमरी स्टेज पर किस तरीके के कारण दिखाई देते हैं। मैम, किस तरीके से जो है ये चीज़ें देखी जाती हैं और ये मरीज जो है बढ़ रहे हैं, किस तरीके से रोका जा सकता है?
नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर रुचिता शर्मा है। मैं कंसल्टेंट मेडिसिन हूँ मेदांता हॉस्पिटल में। मेरे हिसाब से prevention is better than cure. तो सबसे पहले हम लोगों को ये ध्यान रखना चाहिए कि कैसे हम बचाव करें, जैसा आपका प्रश्न भी है तो उसी पे मैं फोकस करूँगी। और ज़्यादातर चीज़ें हम लोगों को पता है, लेकिन हम कहीं ना कहीं असावधानी की वजह से शिकार हो जाते हैं डेंगू या मलेरिया के लिए, इन्फेक्शन के लिए। तो इसके लिए सबसे अच्छा ये रहेगा कि मच्छर से ये फैलता है तो मच्छर आपको ना काटने पाए, इसके लिए आपको उपाय करने चाहिए। जैसे अगर आप घर से बाहर निकलते हैं तो फुल स्लीव्स के कपड़े पहने, मस्कीटो स्प्रे, और आजकल फैब्रिक में लगाने वाले भी अच्छी कंपनियों ने बहुत सारे ईजाद किए हैं जो आप लगा सकते हैं, मस्कीटो रिपेलेंट, उसका इस्तेमाल करिए। और जब भी बाहर निकलें तो या तो कुछ ऑयली चीज़ या ओडोमॉस जैसे चीज़ बाहर जो जो एरिया जो खुले हुए हैं उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। रात में सोते समय कोई भी चीज़, कॉयल या मच्छर के लिए जो उपाय हैं सबसे ज़्यादा जो काम आते हैं वो मच्छरदानी है। तो मैं हमेशा अपने पेशेंट को बोलती हूँ कि मच्छरदानी का उपाय करें ताकि कम से कम रात में आप बचें। और डेंगू के मच्छर क्योंकि दिन में काटते हैं तो स्पेशली लोग वहीं पे चूक कर जाते हैं, जब वो काम पे जाते हैं ऑफिस में या बाहर निकलते हैं घर से, उसी समय मच्छर काटता है। तो अपने कार में भी स्प्रे करें, कार में भी कई बार मच्छर छुपे हुए होते हैं। ऑफिस में स्पेशली जहाँ पे आपके डस्टबिन का एरिया है या जहाँ आप पैर रखते हैं, जहाँ पे एक्सपोज पार्ट होता है, उसको आप जो है उसमें ध्यान रखें कि मच्छर ना काटे। मच्छर से बचाना ही डेंगू से बचने का उपाय है।
शुरुआती दौर में क्या लक्षण होते हैं? इस तरीके से मान लीजिए कोई मरीज है जो डेंगू से ग्रसित हो गया तो कैसे उसको शुरुआती दौर में लक्षण मालूम पड़ेंगे?
सबसे पहले तो लोगों को बुखार आता है। सबसे पहला लक्षण जो होता है बदन में दर्द होना, उसके बाद आंखों में लालिमा आती है, फिर शरीर में जोड़ों में हर जगह दर्द होता है, फिर बुखार आता है। ये बुखार तेज़ होता है और ठंड लग के आता है बुखार, ज़्यादातर लोगों को कपकपी आती है। मलेरिया में भी, डेंगू में भी और चिकनगुनिया में भी लगभग एक जैसे ही बुखार होते हैं। उसके बाद एक अजीब सा लाल रंग का पूरे शरीर में चकत्ते बनने लग जाते हैं, जिसको हम लोग डेंगू रैश कहते हैं। तो ये इस चीज़ का कई बार शुरुआत में ही बुखार आना शुरू हो जाता है, तो ज़रूरी नहीं है कि उस समय प्लेटलेट घटी हो, ये डेंगू रैश की शुरुआत भी हो सकती है। तो ये आपका जो है बुखार आना, जोड़ में दर्द होना और रैशेस शुरुआत की प्रॉब्लम है। उसके बाद कुछ रेयर सिम्टम्स भी हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और कई बार वो ये बताते हैं कि डेंगू सीवियर हो सकता है। जैसे कि अचानक से बाथरूम में गए, पेशाब करने के बाद चक्कर आ जाना, कुछ लोग गिर जाते हैं, बेहोश भी हो जाते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि शायद ब्लड प्रेशर अचानक से कम हुआ हो। पेशाब का जो रंग है वो अगर गाढ़ा होने लग जाए तो ये एक लक्षण होता है जिसमें आपको तुरंत सावधानी बरतनी है और ये द्योतक है कि आपका डेंगू सीवियर डेंगू है। इमीडिएटली आपको पेशेंट को जाके डॉक्टर को बताना चाहिए। दूसरा जो मैं इंडिया में देखती हूँ, हमेशा हम लोग ध्यान देते हैं इस बात पे कि डेंगू हुआ है, अरे लेकिन प्लेटलेट ठीक है। तो सिर्फ प्लेटलेट इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ हमारे पास वार्निंग साइंस होते हैं जिसको हमको देखना चाहिए और उसी के हिसाब से हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं। जैसे कि पेट में दर्द होना, जैसे कि अगर इंटरनल ब्लीडिंग हो जाए, लैट्रिन का काला पड़ना या पेशाब का बहुत गाढ़ा होना, तो शुरुआती लक्षण के साथ साथ अगर हमारे पास वार्निंग साइन है तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उस पर भी ध्यान रखनी चाहिए।
अंतिम क्वेश्चन मेरा ये है, साफ सफाई और स्वच्छता को लेकर किस तरीके की सावधानियां बरती जाएं?
ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है और दिवाली में सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। हम लोग सब लोग साफ़ सफाई में लगे हुए हैं, लेकिन दिवाली में हमेशा दो बीमारियां बढ़ती हैं। एक तो साफ़ सफाई को लेके अस्थमा के पेशेंट जो है दोबारा से खांसते हुए आते हैं, और दूसरा मच्छर उड़ते हैं तो लोगों को काटते हैं, क्योंकि लोग इतने बिजी रहते हैं त्यौहार की तैयारी में कि उसमें डेंगू से आते हैं। तो साफ़ सफाई ज़रूर करें, लेकिन अपने ऊपर ध्यान रखें और कि कोई और बीमारी आपको ना हो जाए। ये एक अलग बात है। जो इनका क्वेश्चन है साफ़ सफाई के बारे में, हमारा कहने का तो दो तीन चीज़ें हमें हमेशा ध्यान रखनी चाहिए जो हमें बचपन से सिखाई जाती हैं। जैसे हमेशा हाथ धो के तभी खाना खाएं और खाना खाने के बाद हाथ ज़रूर धोएं। बाहर से कोई भी चीज़ आपने किसी से ली है या बाहर गए हैं, कुछ टच किया है तो सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें या हाथ धोएं। कोशिश करिए, एक बहुत अच्छा हमारा शुरू से हमें सिखाया जाता है कि हम घर जब पहुँचे पूरा काम करके, तो अगर नहा के और कपड़े बदल के घर में हम प्रवेश करें तो वो बहुत अच्छा रहता है। बाकी घर की स्वच्छता तो हमेशा ज़रूरी है। अगर आपका घर स्वच्छ रहेगा तो मच्छर, मलेरिया, हर चीज़ से आप हमेशा बचेंगे।
Thank you. ये थी हमारे साथ डॉक्टर रुचिता शर्मा मेदांता हॉस्पिटल से, जिन्होंने तमाम जानकारियां दी कि आप डेंगू से कैसे बच सकते हैं, कैसे रख रखाव रख सकते हैं, साफ सफाई को लेकर के कितना ध्यान रखते हैं।